सिक्षा कांती लाएंगे हम आगे बढ़ते जाएंगे जोते जगा कर ग्यान की हम सब को राह दिखाएंगे अगर वीडियो आपको अच्छे लगे तो लाइक बी कर देना और अपने दोस्तों के पास शेयर भी कर देना ठीक है बच्चो तो आज हम इंग्लिश की क्लास में क्या पढ़ेंगे लेसन नमबर टू यह कह लिखा है बच्चो और फैस्टिवाल्स और फैस्टिवाल्स हमारे ते घक है बच्छो तो फ्री रिडिंग का मतलब क्या होता है बच्चो पढ़ने से पहले यहां पर आपको एक पिक्च्छ warto दे रहीं है इसको देखो इसमें आपको क्या क्या दिखाई दे रहा है बच्चो पता हुआ ङुझ थे थै दिन रहे है एई चकरी यह एटकृ गू से तयार हुई है यह रंगोली बनाई है इन्होंने सुदर संदर कपड़े पेने तो भचों यह भी बताओ यह कौण सा तयार है यह कौन सा तयार है यह है दिवाली वेरी गूड दिवाली पे हम क्या करते हैं पठाके जलाते हैं पठाके जलाते हैं दिये जलाते हैं अच्छे अच्छे कपड़े पहनते हैं अच्छे अच्छे मिठाईयां खाते हैं और भगवान की पूजा करते हैं ठीके बच्छो तो इसके अलावा कुछ और तेवार तीज ठीक है बच्चों तो चलो देखते हैं अगले पेस पर क्या है कि देखो बच्चों यहां पर लिखा हुआ है यहां पर बच्चों आपको कुछ पिक्चर देखो और बताओ कि यह कौन कौन से पेवार बना रही है ठीक है बच्चों तो देखो सबसे पहले फर्स पिक्चर इसमें क्या लिखा हुआ है C-H-R-I-S T-M-A-S Christmas देखो बच्चों इन्होंने यह टोपी पहने हुए है C-H-R-I-S T-M-A-S Christmas पे पहने जाती है Santa Claus भी ऐसे ही टोपी और कपड़े बहनते हैं Christmas पर लोग यह Christmas tree को सजाते हैं बहुत सुन्दा तरीके से सजाते हैं पपढ़े पहनते हैं और रात को सेंटा क्लोज से विश मांगते हैं उन्हें फिर गिब्ट भी मिलते हैं ठीक है बच्चों देखते हैं आगे क्या है यह देखो बच्चों यह क्या है E-I-D E-D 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 क्या होती है बच्चों इसमें सभी बहुत प्यार से आपस में गले मिलते हैं अच्छी-अच्छी मिठाईयां खाते हैं तो चलो आगे देखते हैं आगे कौन सा तेवार है होली होली को कैसा मनाते हैं बच्चों हम कैसा मनाते हैं इसमें हम एक दूसरे को कलर लगाते हैं रंग लगाते हैं पिचकाई से खेलते हैं इसमें हम पहले तो पुराने कपड़े पहनते हैं ताकि हमारे नए कपड़े रंग से खराब न हो जाएं बच्चों हम इसमें होली का क पूजा भी करते हैं और अच्छी अच्छी मिठाईया खाते हैं अच्छी पकवान खाते हैं यह देखो आगे बच्छो क्या है रक्षा बंदन इसमें यह राकी बानते हैं और मिठाईया खाते हैं फिर गिफ्ट मिलता है ठीक है बच्छो तो आज की क्लास में हम इतना ही करें आप इनको अच्छे से देखो और अगर आपको कुछ और भी याद है वो अपनी ममी पपा को बताओ जो मैंने बताया है आप उसको सबको बताओ कि कौन सा तेवहार में क्या क्या होता है और आप कौन-कौन सा तेवहार मनाते हो ठीक है बैचों तो आज की क्लास में हम इतना ही करेंगे थेंक्यू बाए-बाए-बाई